ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप कार्ट पेइमेंट के लिए आपको पिन की जरूत नहीं पड़ीगी आधार कार्ट से ही आपका ट्रांजेक्शन हो जाएगा क्रेडिट या डेबिट कार्ट से ट्रांजेक्शन करने के लिए अगले साल से पिन डालने की जरूत नहीं पड़ीगी इसकी जग अंगोठी की निशान या आँखों की पुतली से भी ट्रांजेक्शन पूरा हो जाएगा रिजर्व बैक ने एक नोटिफिकेशन दिया है बैंकों को और निर्देश दिया है कि वे एक जनवरी 2017 से आधार करेट के बायोमेट्रिक निशान के आधार पर भी ट्रांजेक्शन पूरा करने के लिए तकनिकी और इंफ्रासेक्शर के लेवल पर अपनी पूरी तयारी कर हलाएंके पिन द्वारा भी वेरिफिकेशन मान बना रहेगा अभी आधार बेस्ट बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन जो है क्या है वह मैं आपको बता देता हूँ रिजर्व बैंक ओफ इंडिया का कहना है कि देश में आधार का अधारकों की संक्या बढ़ी है इसलिए बैंकों के निर्देश दिया गया है कि आधार बेस्ट बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के जरिए ट्रांजेक्शन पूरा करने की वेवस्था की जाए बैंकों में कहा गया है कि वे एक जनवरी तक टक्निकी और इंफ्रा लेवल पर अपनी तयारी पूरी कर ले इससे नहीं वेवस्था लागू की जा सकेगी अभी EVM ग्लोबली असेप्टेट स्टेंडर्ड क्या है बैंकों को ये भी निर्देश दिया गया है कि वे ट्रिदिशनल कार्डों क को EVM चिप आदारित कार्ड में बतले अर्बियाई का कहना है कि EVM कार्ड परिवेंट के लिए ग्लोबली असेप्टेट स्टेंडर्ड है पूरे वेस्थ में इसका यूज़ किया जा रहा है तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पे सब्स्राइब करें और अपने कमेंड धन्यवादू